सभी को नमस्कार। ngastrovisions में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे राहु ग्रह की। आज हम समझेंगे उन लक्षणों के बारे में जिनसे हमें ये पता चल सकता है कि राहु हमारी कुंडली में कैसे प्रभाव दे रहा है, अच्छे दे रहा है या बुरे दे रहा है। और साथ ही हम बात करेंगे उपायों की जिनसे हम अगर राहु बुरे प्रभाव दे रहा है तो उसके पॉजिटिव रिजल्ट्स कैसे पा सकें। तो सबसे पहले राहु को जांचने के लिए हमें ये देखना होगा कि जातक का अपने ससुराल वालों के साथ संबंध कैसा है, उनके साथ उसका व्यवहार कैसा है। अगर तो वो अच्छा है तो इसका मतलब है कि राहु जो है उसकी कुंडली में अच्छे फल दे रहा है, और अगर कुछ कमी है संबंधों में, व्यवहार अच्छा नहीं है, तो इसका मतलब है जो राहु है उसे बुरे प्रभाव दे रहा है। जब राहु कुंडली में अच्छी स्थिति में होता है तो ऐसा जातक भगवान को मानने वाला, आत्मविश्वास से भरा हुआ, साहसी, बुद्धिमान, आउट ऑफ बॉक्स थिंकिंग रखने वाला, लीक से हटकर कार्य करने वाला होता है, सहिष्णु होता है, कर्मठ होता है और जो सोचे उसे पूरा करने का दम रखने वाला होता है। और अगर राहु जो है वो बुरे प्रभाव दे रहा हो या नेगेटिव हो कुंडली में या आ, कमजोर हो, तो ऐसे जातक जो होते हैं उनको टोका टाकी करने की बहुत आदत होती है। दूसरों को क्रिटिसाइज करना, दूसरों के आ, काम में मीन मेख निकालना ऐसे जातकों की आदत होती है। वास्तु के अनुसार भी इन लोगों के घरों में बहुत सारी निशानियां दिखती हैं जिनका राहु खराब फल दे रहा होता है। तो ऐसे जातकों के घर का जो मेन गेट होता है वो कहीं ना कहीं टूटा फूटा हो सकता है। घर में फर्श जो होता है वो बाहर की सड़क या गली से नीचे हो सकता है। घर की छत पर दरारें पड़ सकती हैं, छतों का प्लास्टर अचानक से झड़ सकता है, नालियां जाम हो सकती हैं। ऐसे लोगों का जिनका राहु अच्छा ना हो उनके घरों के टॉयलेट्स जो हैं वो बुरी हालत में होते हैं। और साथ ही अगर राहु बुरे प्रभाव दे रहा हो तो घर में कलेश का माहौल बना रहता है। किसी ना किसी को बीमारी रहती ही है घर में, कोई ना कोई कंटिन्यूसली बीमार रहता है घर में अगर राहु खराब हो। और राहु अगर खराब हो तो ये कहीं ना कहीं एक्सीडेंट्स के भी योग बनाता है। ऐसे जातक जिनका राहु बुरा होता है उन्हें शक करने की भी आदत बहुत होती है और बेवजह का अहम भी ऐसे लोगों में देखा जाता है। कहीं ना कहीं लो कॉन्फिडेंट भी हो जाते हैं और उसकी वजह से दूसरों पर नेगेटिव तरीके से हावी होना ऐसे जातकों की आदत बन जाती है जिनका राहु अच्छे फल नहीं दे रहा होता। तो ये तो हुए कुछ लक्षण जिनसे हम राहु की स्थिति जान सकते हैं कि राहु हमें कैसा फल दे रहा है। अब हम बात करते हैं कुछ उपायों की जिससे हम ये जान सकते हैं कि राहु को ठीक कैसे किया जा सकता है अगर राहु बुरे प्रभाव दे रहा है। तो कुछ उपाय हैं जिनको सभी लोग कर सकते हैं जिससे कि राहु के नेगेटिव इफेक्ट्स जो कम हो सकते हैं। तो अब मैं उनके बारे में बात करती हूँ, जैसे कि अपने घर के रीति रिवाजों का पालन करना, अपने ट्रेडिशंस को फॉलो करना राहु को मजबूती प्रदान करता है। धर्म का पालन करना, घर की साफ सफाई रखना, टॉयलेट्स को स्पेशली साफ रखना और मेन गेट को साफ रखना, कोई टूट फूट हो तो उसे ठीक करवा के रखना, ये राहु को मजबूती देता है, उसके नेगेटिव इफेक्ट्स को कम करता है। इसके साथ ही नशे की आदत हो जाती है जिनका राहु खराब हो तो नशे की चीजों से, नशीले पदार्थों से दूर रहना भी राहु के नेगेटिव इफेक्ट्स को कम करता है। घर से बंद घड़ियां, खराब इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान, खोटे सिक्के निकाल देना भी राहु के कुछ ना कुछ इफेक्ट्स में कमी करता है। जो नेगेटिव इफेक्ट्स होते हैं उनमें कुछ ना कुछ कमी करता है। पक्षियों को जौ देना या गरीबों को दान देना, ये भी राहु का एक अच्छा उपाय है। और इसके साथ ही अपाहिजों को कुछ ना कुछ खाने को देना, मिठाई, खाना, वस्त्र या दवाई देना भी राहु को ठीक करता है। तो ये थे कुछ उपाय जिनसे हम राहु को, राहु के नेगेटिव इफेक्ट्स को कम कर सकते हैं। तो ये थी थोड़ी सी जानकारी मेरी तरफ से राहु के बारे में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। ऐसी ही जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन का बटन दबा सकते हैं ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो आप तक तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। इसके साथ ही अगर कोई अपनी कुंडली के बारे में बात करना चाहता है तो वो कमेंट सेक्शन में अपनी date of birth, place of birth, time of birth दे सकता है और एक क्वेश्चन का हम आंसर दे सकते हैं। Thank you for watching. God bless you all.